नगरीय निकाय विभाग द्वारा साल के अंत में होने वाले नगरीय निकाय चुनाव के लिए सभी एक सौ तिरपन निकायों के वार्डों का परिसीमन किया जा चुका है। संकेत है कि प्रदेश के 11 में से 5 निगमों में वार्डों की संख्या बढ़ाई जा सकती है। वहीं raipur nagar nigam में 15,000, भिलाई में 9,000 तो राजनांदगांव में एक वार्ड में औसत मतदाताओं की संख्या लगभग 3,500 तक हो सकती है। raipur nagar nigam की बात करें तो यहाँ के वार्डों की जनसंख्या में काफ़ी असमानता थी। किसी वार्ड में 25,000, किसी में 27 तो किसी में 36 तो किसी में सिर्फ 6,000 जनसंख्या थी। इस लिहाज से यहाँ का परिसीमन करना बहुत ज़रूरी हो गया था। सभी दावा आपत्तियों के निराकरण के बाद रायपुर के सभी 70 वार्डों के नाम और उनकी जनसंख्या लगभग तय कर ली गई है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक रायपुर में कुल जनसंख्या के मुताबिक एक वार्ड में औसत वोटर 15 से बीस हजार होंगे। कुछ वार्डों में यह कम ज़्यादा भी हो सकते हैं। इसी तरह भिलाई नगर निगम में 70 वार्ड हैं। यहाँ पर एक वार्ड की औसत वोटर संख्या 8,500 से 9,500 तक होने की संभावना है, जबकि दुर्ग नगर निगम में 60 वार्डों में काफ़ी विरोधाभास है। यहाँ पर किसी भी वार्ड की जनसंख्या 7,000 तो किसी वार्ड की वोटर संख्या 2,000 थी। इसलिए इस बार माना जा रहा है कि यहाँ पर प्रति वार्ड लोगों की संख्या साढ़े पाँच हज़ार से छः हज़ार तक होगी। इसी तरह यदि बिलासपुर नगर निगम की बात करें तो यहाँ पर कुल छियासठ वार्ड हैं। यहाँ एक वार्ड में औसत वोटर पाँच हज़ार तक करने की संभावना है। वही हाल राजनांदगांव में कुल इक्यावन वार्ड हैं। यहाँ पर भी अधिकांश वार्डों की सीमाएं बदलने वाली है। इस तरह यदि माना जाए तो पूरे छत्तीसगढ़ में वार्डों का परिसीमन होना तय है, ताकि मतदान के समय मतदाताओं की एक ही वार्ड में अधिकता को बांटा जा सके। साल के अंत में संभावित नगरीय निकाय चुनाव के लिए वार्डों के परिसीमन रिपोर्ट जिला प्रशासन से मंगाई गई थी। नगरीय प्रशासन संचालनालय से जुड़े सूत्रों का कहना है कि सभी निकायों की रिपोर्ट विभाग में पहुंच गई है। संचालनालय में रिपोर्ट का परीक्षण किया जा रहा है। इसके बाद यह रिपोर्ट मंत्रालय भेजी जाएगी। वहां से मंत्री के अनुमोदन होते ही इसका राजपत्र में प्रकाशन कर दिया जाएगा। इसके बाद निर्वाचन आयोग मतदाता पुनरीक्षण का काम शुरू कर देगा। माना जा रहा है कि इस बार लगभग 45 लाख से ज़्यादा मतदाता नगरीय निकायों की सरकार चुनेंगे। प्रदेश में होने वाले नगरीय निकाय चुनाव इस बार नवंबर के अंत में या फिर दिसंबर की शुरुआत में होने की संभावना जताई जा रही है। अब देखना ये होगा कि परिसीमन होने के बाद मतदाताओं को कितनी सुविधाएं मिल सकती हैं। Bureau report, Desh TV.
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। Desh TV, we report, you decide.